इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के सेकंड पार्ट में आप सभी का स्वागत है। अब हम लोग बात करने वाले हैं यूनाइटेड नेशंस की जो भी स्पेशलाइज्ड एजेंसी है उनके बारे में। प्रीवियस वीडियो में हमने देखा यूनाइटेड नेशन के कुल कितने ऑर्गन हैं, यानी कि उनके कुल कितने भाग हैं, अंग हैं, उनके बारे में डिटेल में डिस्कशन किया। आज अब इस पर्टिकुलर वीडियो में सभी एजेंसियों की बात करेंगे जो कि यूएन के तहत आती हैं। सबसे पहले एफएओ यानी कि food and agricultural organisation. Food and agriculture organisation जो है आपका, आप नाम से समझ रहे होंगे, एग्रीकल्चर यानी कि कृषि और फूड यानी कि खाद्यान्न, इन दो चीजों पर फोकस करके संस्थान को बनाया गया था। इसके बारे में कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। क्वेश्चन एक बार देख लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है एफएओ, जो कि भूख से लड़ने के लिए, लोग भूखमरी का शिकार ना हो जाए उससे लड़ने के लिए बनाई गई एक अंतरराष्ट्रीय प्रयासों की एक संस्था है। यानी कि अंतरराष्ट्रीय जितने भी प्रयास किए गए हैं वो इस संस्थान पर आके रुके हैं, यानी कि इनको बनाने के पीछे जितने भी, अ, कंट्रीज रहे हैं उन्होंने इसी मोटिव को लेकर, भूख से लड़ाई को लेकर इस संस्था को बनाया। गठन की बात करें, कब इसका फॉर्मेशन हुआ, 1945 में एफएओ का गठन हुआ। यह आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। मुख्यालय एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, तो लिस्ट तैयार कर लीजिएगा सभी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर्स के, उसमें इसको भी नोट करना है। रोम इटली में इसका हेडक्वार्टर है और इसके जो महानिदेशक हैं यानी कि डायरेक्टर जनरल हैं वो हैं जोस, आपको इनको भी नाम याद रखना है, जोस ग्राजियानो दी सिल्वा। ठीक है, तो इस तरह से महानिदेशक के एग्जाम में पूछा जा सकता है। कई बार जो भी इसके हेड होते हैं, हेड ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, वो एग्जाम में पूछे आते हैं। तो जोस ग्राजियानो दी सिल्वा, ये आपको नाम भी यहां पर याद रखना होगा एफएओ के, अ, डायरेक्टर जनरल के तौर पर। अब बात करते हैं आईएलओ के बारे में। तो जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे एफएओ के बारे में वो हमने डिस्कस कर लिए। बात करेंगे आईएलओ के फुल फॉर्म की बात करें तो international labour organisation, full form of ILO is international labour organisation. ठीक है, अंतरराष्ट्रीय श्रम संगठन हम इसे कहेंगे। अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस के तौर पर, इंटरनेशनल लेबर, लेबर डे के तौर पर कौन सा दिन मनाया जाता है, ये कहीं ना कहीं इस चीज से जुड़ा हुआ है, तो वो भी आपको याद रखना है। फर्स्ट में यानी कि 1 मई को अंतर्राष्ट्रीय लेबर डे भी मनाया जाता है। मजदूरों की बेहतरी के लिए, उनके वेलफेयर के लिए, उनको रिकॉग्नाइज करने के लिए ये डे सेलिब्रेट होता है। अब बात करते हैं कि आईएलओ किस तरह की एजेंसी है, तो ये भी संयुक्त राष्ट्र की ही एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है जिसका काम है सामाजिक न्याय को बढ़ावा देना, यानी कि किसी भी तरह से मजदूरों के साथ किसी भी तरह का कोई भेदभाव ना हो, ठीक है, उनके साथ अन्याय ना हो। और अंतर्राष्ट्रीय जो श्रम मानक है, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर मजदूरों के जो अधिकार हैं, उनके जो स्टैंडर्ड्स हैं, यानी कि जब वो काम करते हैं किसी भी साइट पर, किसी भी पर्टिकुलर जगह पर काम करते हैं, तो उनके साथ उन सभी स्टैंडर्ड्स को अपनाया जाए जो कि एक मजदूर के लिए जरूरी है, उनके जीवन के लिए जरूरी है।
यानी कि सभी तरह के जो सुरक्षा उपकरण हैं वो उनको दिए जाएं, जो भी स्टैंडर्ड लागू होता है, जिस लेवल तक उन्हें, जिस खतरे तक जाकर उन्हें काम करना है वो लागू वहां पर किया जाना चाहिए। मजदूरी की बात जब आती है तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग उनको भी सैलरी मिलनी चाहिए। यानी मजदूरों के पूरी तरह से वेलफेयर, सुरक्षा और स्टैंडर्ड के लिए काम करता है आपका आईएलओ संगठन। ओके, आगे बढ़ेंगे। इसकी स्थापना कब हुई आपके सामने है 1919 में। ओके, 1999 में जब विनाशकारी युद्ध के मद्देनजर जब आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर आपका खत्म हुआ था 1914 से लेकर 1918 के बीच में आपका प्रथम विश्व युद्ध जब खत्म हो गया था, उसके बाद आईएलओ की स्थापना की गई थी 1999 में और 1946 में इसे यूएन की पहली विशिष्ट एजेंसी बनाया गया। तो स्थापना तो हुई 1919 में, लेकिन आईएलओ यूएन के तहत कब आया, यूएन के अंडर में कब आया, यूएन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी कब बना, तो आंसर हो जाएगा 1946, उन्नीस सौ छियालीस। ठीक है, महानिदेशक की इसकी भी बात कर लेते हैं, जो भी इसके डायरेक्टर जनरल हैं वो है गे राइडर। तो ये नाम याद रखना है, आईएलओ का फुल फॉर्म आपको याद रखना है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा ये इंपॉर्टेंट है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बहुत सारी रिपोर्ट्स के नाम भी एग्जाम में पूछे जाते हैं कि इनमें से कौन सी रिपोर्ट किस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इश्यूड होती है। यानी क्वेश्चन कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिल सकता है कि which of the following report issued by which of the following organisation. तो आईएलओ की बात की जाए, एग्जाम में कौन-कौन सी रिपोर्टें पूछी जा सकती हैं आप सभी के सामने है। पहली जो है वो है world employment and social outlook report, यानी कि विश्व रोजगार और सामाजिक आउटलुक जो रिपोर्ट है ये आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है। दूसरी जो रिपोर्ट है वो है आपकी वर्ल्ड एम्प्लॉयमेंट, ये तो हमने डिस्कस किया। वर्ल्ड ऑफ वर्क रिपोर्ट, यानी कि वर्ल्ड ऑफ वर्क रिपोर्ट भी आईएलओ के द्वारा जारी होगी। तो जब भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा तो आईएलओ आंसर लगेगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो ग्लोबल वेज रिपोर्ट, यानी कि मजदूरी से जुड़ी हुई जो रिपोर्ट है वो आपकी यहां पर है। तो ये तीनों की तीनों जो रिपोर्ट्स हैं वो आईएलओ के द्वारा ही पब्लिश की जाती हैं। अब बात करेंगे आईएमएफ के बारे में। नाम कई बार आपने एग्जाम में सुना होगा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, यानी कि अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष। कुल कितने देश इसके सदस्य हैं तो आपके सामने है 189, यानी कि एक सौ नवासी देशों का एक संगठन है जो कि वैश्विक मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देने, यानी कि इसका क्या मोटिव है वो भी आप सभी के सामने साथ ही साथ है कि वैश्विक मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देने, दूसरा वित्तीय स्थिरता को सुनिश्चित करने, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार यानी कि इंटरनेशनल ट्रेड को सुविधाजनक बनाने और उच्च रोजगार, हाई एम्प्लॉयमेंट, सतत आर्थिक विकास, ठीक है, को बढ़ावा देने और दुनिया पर गरीबी को कम करने के लिए काम करता है, यानी कि दुनिया से गरीबी मिटाने के लिए इन सभी के सभी उद्देश्यों के लिए आईएमएफ काम करता है। ठीक है, आगे बात करेंगे इसके बारे में और डिटेल में।
इंग्लिश में भी आप सभी के लिए है। चलिए, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष नाम से आप समझिएगा इसको, इसे कोष के रूप में नाम से जाना जाता है क्योंकि एक कोष के तौर पर ही इसकी स्थापना हुई थी। जैसा कि हम सभी के सामने लिखा हुआ है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जिसे कोष के रूप में भी जाना जाता है, इसकी जो कल्पना हुई थी वो जुलाई 1944 में ब्रेटन वुड्स न्यू हैम्पशायर संयुक्त राज्य अमेरिका में संयुक्त राष्ट्र के एक सम्मेलन में की गई थी। यानी कि इसका जो विचार है वह किस पर्टिकुलर ईयर में आया था, तो इसका विचार जुलाई 1944 में ब्रेटन वुड्स जो कॉन्फ्रेंस हुई थी अमेरिका में, वहां से उपजा था। और 1945 में यानी कि 1945 में आईएमएफ को एस्टैब्लिश किया गया। तो ये दोनों ही चीजें आपको याद रखनी है। यानी कि सबसे पहले इसका बीज कब बोया गया, तो आंसर होगा आपका 1944, लेकिन आईएमएफ का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ, तो आंसर आपको देना है 1945। इसका बीज, इसका विचार, इसका आइडिया कहां से निकल के आया, जनरेट होकर आया, तो ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस, इसका भी नाम आप लोग याद रखेंगे। अब आगे बढ़ते हैं, समझने का प्रयास करते हैं इसके हेडक्वार्टर को और इसके बारे में और के डिटेल हमारे एग्जाम में पूछी जा सकती है। मुख्यालय की बात करें, Washington, Washington DC, this is the capital of America, Washington DC. DC का मतलब है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया में इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है। एमडी की बात करें, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं क्रिस्टीन लेगार्ड, ये नाम आपको यहां पर याद रखना होगा। कुल कितने देश, यहां पर एक डेटा भी हमारे पास है, वो डेटा ये है कि आईएमएफ का वर्तमान में 74 कंट्रीज का बकाया लगभग लगभग 28 बिलियन यूएस डॉलर का जो ऋण है वो बकाया है। अब ये जो लास्ट लाइन है आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी हमने यहाँ पर ये डेटा, ये आंकड़ा इसलिए रखा ताकि आप जान सके कि आईएमएफ कितने ज्यादा स्तर पर, कितने बड़े लेवल पर कंट्रीज को लोन देता है। तो लिखा हुआ है 74 देशों का, 74 कंट्रीज का 28 बिलियन यूएस डॉलर का जो लोन है वो अभी भी आउटस्टैंडिंग है, बकाया है आईएमएफ के लिए। तो ये डेटा केवल आपकी जानकारी के लिए था। आगे बढ़ेंगे, आईएमएफ के द्वारा कौन-कौन सी रिपोर्ट पब्लिश की जाती है, तो दो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं। जैसा कि पहली है ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट, यानी कि वैश्विक वित्तीय स्थिरता जो रिपोर्ट है वो पब्लिश होती है, एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है। और दूसरी है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट, यानी कि विश्व आर्थिक आउटलुक, ये भी आपको याद रखना है। ये दोनों की दोनों जो रिपोर्ट्स हैं आईएमएफ के द्वारा पब्लिश होती हैं, एग्जाम में सीधा-सीधा क्वेश्चन बोलेगा, पूछेगा और एग्जाम में आपको सीधा-सीधा आंसर करना है। बात करते हैं अगले संगठन की जो कि हमारे सामने है आईएमओ। नाम शायद सुना होगा, international maritime organisation. International maritime organisation, this is the full form of IMO. किस तरह की एजेंसी है, तो यह संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है जो कि जहाजों की सुरक्षा, जो कि इंटरनेशनल लेवल पर जो जहाज समुद्री यातायात होता है उनकी सुरक्षा, जहाजों द्वारा समुद्री और वायुमंडलीय प्रदूषण की रोकथाम के लिए काम करता है। यानी कि जहाज जो कि समुद्रों में चलते हैं, यातायात करते हैं, यातायात की सुविधा देते हैं समुद्री मार्गों पर, उनके द्वारा, उनके द्वारा समुद्री स्तर पर किसी भी तरह का पॉल्यूशन ना हो, प्रदूषण ना हो और वायुमंडल में भी किसी तरह का प्रदूषण ना फैले, इन सब के लिए और उनकी सुरक्षा के लिए भी, जहाजों की सुरक्षा के लिए भी ये काम करता है ऑर्गेनाइजेशन। नाम है I ठीक है, आगे बात करते हैं आईएमओ के बारे में कि ये कब स्टैब्लिश हुआ और कहां स्टैब्लिश हुआ। तो लिखा हुआ है 1948 में जेनेवा में, यानी कि स्विट्जरलैंड में एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ था जिसमें औपचारिक रूप से आईएमओ की स्थापना के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया गया था। यानी कि 1948 में आईएमओ का जो विचार है, आईएमओ को स्टैब्लिश करने का जो विचार है, एक सम्मेलन के दौरान हुआ और इसका समझौता भी वहीं पर कर दिया जाता है। लेकिन आईएमओ नाम इसे कब मिला, तो आप देख सकते हैं इसका जो मूल नेम है, यानी कि इसका जो वास्तविक नाम है, पहले जो था अंतर सरकारी समुद्री परामर्शदाता संगठन, यानी कि जो नाम था उसका वो था inter governmental maritime consultative organisation, ये इसका पहले नेम था, जिसे उन्नीस सौ बयासी नाइनटीन एटी टू में बदलकर कर दिया गया इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि आईएमओ। यानी कि आईएमओ का जो रियल नेम है, यानी कि इससे पहले जो भी था उसके बाद इसका नाम आईएमओ कब पड़ा, तो आंसर आपको देना है उन्नीस सौ बयासी। तो आपको दो ईयर आपको याद रखने हैं, एक तो 1982 और साथ ही साथ 1948 जब इसकी शुरुआत हुई और जब इसका नाम आईएमओ पड़ा। तो ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने होंगे। आगे बढ़ते हैं, इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो इस समय यूनाइटेड किंगडम यानी कि लंदन में इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है और वर्तमान में कुल 174 जो देश हैं, 174 जो कंट्रीज हैं वो इसके मेंबर हैं और इसके अलावा तीन एसोसिएट मेंबर भी हैं। तो यहां पर सदस्यों की संख्या और हेडक्वार्टर को भी याद रखेंगे। चलिए अब बात करते हैं डब्ल्यू एच ओ की, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन की। ये भी यूएन की यानी कि यूनाइटेड नेशंस की संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है और किस लिए काम करती है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो भी सार्वजनिक स्वास्थ्य है, यानी कि जो पब्लिक हेल्थ जो प्रॉब्लम्स होती हैं, पब्लिक हेल्थ में जो भी समस्याएं आती हैं, उनके समाधान के तौर पर और दुनिया को एक बेहतर स्वास्थ्य के तौर पर एक बेहतर दुनिया बनाने के लिए काम करता है डब्ल्यू एच ओ, यानी कि पूरी दुनिया में स्वास्थ्य की जो सुविधाएं हैं सबको मिले, दुनिया स्वास्थ्य के क्षेत्र में बेहतर सुविधाएं ले पाए और लोगों को कम से कम बीमारियां वहां पर हो, यानी कि एक ऐसे संसार की कल्पना करता है डब्ल्यू एच ओ जहां पर बीमारियां ना के बराबर हो और लोग एक स्वास्थ्य और एक हेल्दी लाइफ वहां पर जी सकें। डब्ल्यू एच ओ की बात की जाए, इसकी जो स्थापना हुई थी वो आप देख सकते हैं 7 अप्रैल 1948 को ही थी, 1948, सेवेंथ ऑफ अप्रैल, और इसी वजह से 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस भी सेलिब्रेट होता है, जो कि एस्टेब्लिशमेंट डेट है डब्ल्यू एच ओ की। तो आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट डेज का भी एक सेक्शन आता है जहां एक नंबर पर आपसे एक इंपॉर्टेंट डे पूछा जाता है, तो वहां पर आप आंसर करेंगे। हेडक्वार्टर की बात करें तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है और करंट सिनेरियो में बात करें टोटल 194 इसके मेंबर कंट्रीज हैं। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और पूछे जाएँगे। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं वर्ल्ड बैंक यानी कि विश्व बैंक, ठीक है। क्या है? एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्था है, सबको पता है, जो कि दुनिया को, दुनिया के देशों को पूंजी परियोजनाएँ के लिए एक ऋण प्रदान करता है। पूंजी परियोजनाएँ यानी कि कैपिटल प्रोजेक्ट्स, ठीक है, पूंजी परियोजना यानी कि कैपिटल प्रोजेक्ट्स, इनके लिए लोन देता है। कैपिटल प्रोजेक्ट्स सर क्या होते हैं, बात कर लेते हैं। मान लेते हैं हमारे देश में किसी जगह पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर एक पुल बनाना है और पुल बनने के बाद, ब्रिज बनने के बाद वो देश की कैपिटल हो जाता है, संपत्ति हो जाता है, क्योंकि जो खर्चे होते हैं वो दो तरह के होते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर। कैपिटल एक्सपेंडिचर ऐसे एक्सपेंडिचर्स कहलाते हैं जिससे देश की और सरकार की और उस देश में पर्टिकुलर जो भी उनकी संपत्ति है, सार्वजनिक जो संपत्ति है, गवर्नमेंट जो भी एसेट्स होती हैं, उनमें बढ़ोतरी होती है। यानी कि अगर एक पुल बना देने से पुल बन जाता है या पुल पर जितना भी खर्चा होता है वो एक तरह से पब्लिक एसेट क्रिएट करता है, देश की संपत्ति का निर्माण करता है। मान लेते हैं देश में 10 नए एम्स अस्पताल खोले जा रहे हैं, मान लेते हैं देश में 1000 किलोमीटर का एक नया लंबा एक्सप्रेस वे बनाया जा रहा है, तो ये एक्सप्रेस वे बनने के बाद ये एक तरह की कैपिटल एसेट होगा, क्योंकि लंबे समय तक हम इस एसेट का इस्तेमाल करेंगे, देश की संपत्ति यहां पर बनती है। तो ऐसे कोई भी प्रोजेक्ट्स जो कि देश के विकास के लिए जरूरी होते हैं या देश को आगे बढ़ाने के लिए जरूरी होते हैं, जैसे कि रेल, रोड, ब्रिज, यातायात, इंफ्रास्ट्रक्चर, इन सब पे जो खर्चा होता है वो सभी कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाते हैं, क्योंकि देश की संपत्ति हमें बना के देता है, चाहे वो रेल हो, चाहे वो ब्रिज हो, चाहे वो पुल हो, चाहे वो कोई लंबी सी सड़क हो, तो इन पर जो खर्चे होते हैं वो कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाते हैं और देश को आगे बढ़ाने में कैपिटल प्रोजेक्ट्स का काफी बड़ा इस्तेमाल होता है, रोल होता है। तो वर्ल्ड बैंक इन्हीं प्रोजेक्ट्स के लिए लोन देता है, उधार देता है, ऋण देता है। विश्व बैंक की स्थापना कब हुई? 1944। इसका जो आदर्श वाक्य है यानी कि जो मोटो लाइन है वो है working for a world free of poverty. यानी कि आपको समझ आ गया होगा, इसकी जो टैगलाइन है वो ये कहती है कि एक ऐसा दुनिया हमें बनानी है, एक ऐसा संसार बनाना है जो गरीबी मुक्त हो, यानी जहां पर कोई गरीब ही ना हो। तो कहीं ना कहीं गरीबी को मुक्त करने के लिए, देश को गरीबी मुक्त करने के लिए जो भी योजनाएं चलाई जाती हैं वहां से फंडिंग हम ले सकते हैं वर्ल्ड बैंक से, ठीक है। हेडक्वार्टर की बात करें, अमेरिका की कैपिटल वाशिंगटन डीसी में लोकेटेड है और इसके करंट के सदस्यों की बात करें तो टोटल 189 इसके मेंबर कंट्रीज हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से नंबर्स जो है मेंबर्स के वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं अंकटाड की। अंकटाड की बात करें तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो 1964 में हुई थी, 1964। संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा ही, यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली के द्वारा ही इसे स्थापित किया गया था, एक स्थायी अंतर सहकारी सरकारी निकाय की तरह। यह भी आपको याद रखना है, ठीक है। इसका जो स्टेब्लिशमेंट हुआ है वो क्या हुआ है, as a permanent inter governmental body के तौर पर इसको स्टेब्लिश किया गया।
इसके हेडक्वार्टर की अगर हम लोग बात करें, मुख्यालय की बात करें तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में ही इसका हेडक्वार्टर है और न्यूयॉर्क और आदिस अबाबा, इथोपिया की कैपिटल आदिस अबाबा में इसके कार्यालय भी हैं। तो आप इनके दोनों को कार्यालय भी याद रखना है कि न्यूयॉर्क में भी एक कार्यालय है और एक कार्यालय आदिस अबाबा इथोपिया में भी है, लेकिन इसका जो हेडक्वार्टर है वो जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। तो ये दो और इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेंगे जो आपको याद रखने हैं। अब रिपोर्ट्स की अगर हम बात करें तो कौन-कौन सी रिपोर्ट्स हैं जो कि अंकटाड के द्वारा रिलीज की जाती हैं, इशू की जाती हैं, तो आपके सामने है व्यापार और विकास रिपोर्ट यानी कि the trade and development report, दूसरी है विश्व निवेश रिपोर्ट और तीसरी है प्रौद्योगिकी और नवाचार रिपोर्ट यानी कि, अ, टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन रिपोर्ट। तो ये सारी की सारी रिपोर्ट्स की भी आप एक लिस्ट बना सकते हैं और याद रखने का प्रयास करेंगे कि इनमें से कौन सी रिपोर्ट किस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इशू की जाती है, क्योंकि एक नंबर पर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अभी तक दोस्तों मेरे मित्रों जितनी भी हमने यहां पर ऑर्गेनाइजेशन डिस्कस किए हैं वो सभी के सभी ऑर्गेनाइजेशन यूएन से संबंधित थे, यूनाइटेड नेशन से संबंधित थे कहीं ना कहीं। इसी क्रम में एक और ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम हम कैसे भूल सकते हैं, बात है डब्ल्यूटीओ की यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की, विश्व व्यापार संगठन की। किस तरह का एक संगठन है? यह एक अंतर सरकारी संगठन है यानी कि इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, जो कि जितने भी राष्ट्र हैं, जितने भी कंट्रीज हैं, उनके बीच में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार यानी कि इंटरनेशनल जो आपका ट्रेड है उसके नियमन से संबंधित है, उस पर कंट्रोलिंग से संबंधित है, उस पर रेगुलेशन से संबंधित है। कौन? डब्ल्यूटीओ। भारत भी डब्ल्यूटीओ का मेंबर बना था 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को ही, जब इसकी आधिकारिक शुरुआत हुई थी 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे। भारत भी इसके फाउंडिंग मेंबर्स में शामिल था और एक समझौता हुआ था जिसका नाम है मार्केस समझौता, जिसके तहत डब्ल्यूटीओ को स्थापित किया गया था और 1948 में शुरू हुए general agreement on tariff and trade की जगह ली थी। यानी कि इससे पहले, यानी कि डब्ल्यूटीओ के बनने से पहले एक संस्था काम कर रही थी, नाम है 1948 में स्थापित हुई गेट। गेट का फुल फॉर्म है general agreement on tariff and trade. इसकी जगह पर डब्ल्यूटीओ को लाया गया था। तो ये दोनों ईयर आपको याद रखने होंगे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, कब कब क्या हुआ। ओके, चलिए बात कर लेते हैं डब्ल्यूटीओ के हेडक्वार्टर के बारे में। सबको मालूम है जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है और एक जो कंट्री है, सदस्य देश हैं, वो इसके मेंबर हैं। तो ये आपको सारे के सारे पॉइंट्स याद रखने हैं डब्ल्यूटीओ के बारे में, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो भी करंट में खबरें आपकी डब्ल्यूटीओ से जुड़ी हुई हैं, जिस किसी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ी हुई कोई खबर आपको न्यूज़पेपर में मिलती है, करंट अफेयर्स में मिलती है, वो भी आप सभी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उस पर भी नजर बनाए रखिएगा। तो इतने सारे ऑर्गेनाइजेशंस को डिस्कस करने के बाद उम्मीद है इन सारे ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में आपको काफी ज्यादा डिटेल मिल गई होगी। और करंट सिनेरियो में अगर कोई भी करंट अफेयर्स में इनमें से कोई सा भी ऑर्गेनाइजेशन रहता है तो उसके बारे में कोई भी जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो नोट करते जाइएगा, एग्जाम में डेफिनेटली हेल्प करेगा। तो इस वीडियो सीरीज में इतना ही। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जितने भी थे हमने उनको डिस्कस किया, जो भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट थे। मिलेंगे अगली बार एक और वीडियो लेक्चर के साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।